हेलो गाइज, कैसे हो आप लोग। तो आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप बिना किसी ऐप का यूज करे Trending Lyrics Video Editing कर सकते हो किसी भी सॉन्ग का। जी हाँ, किसी भी सॉन्ग का आप Trending Lyrics Video Editing कर सकते हो बिना किसी वीडियो एडिटिंग ऐप का यूज करे, सिर्फ और सिर्फ instagram story का यूज करके। तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर से देखना, कैसे क्या करना है सब कुछ आपको मैं बताने वाला हूँ। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो, जैसे कि मैंने आपको बोला, हम यूज़ करने वाले हैं instagram story का lyrics video editing करने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले आपको अपने इंस्टाग्राम को ओपन कर लेना है। कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। फिर आपको यहाँ पे अपना जो स्टोरी वाला सेक्शन रहता है, जहाँ पे प्लस का बटन रहता है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ आप क्लिक करोगे, आपके डिवाइस में जितना भी फोटो या वीडियो वगैरह होगा वो सारा आ जाएगा। अब जिस फोटो के ऊपर आप lyrics video editing करना चाहोगे उसे आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि मैं इस वाले फोटो के साथ करना चाहता हूँ तो मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। फोटो सेलेक्ट हो चुका। अब उसके बाद आपको यहाँ पे इस तरीके से स्क्रॉल करना है एंड इसमें ये जो ब्लैक वाला फिल्टर है इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। ये सेलेक्ट हो गया। Then उसके बाद आपको यहाँ पे ये जो टेक्स्ट का ऑप्शन दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक करना है। एंड हाँ, मैं जो तरीका आपको lyrics video editing का बता रहा हूँ ना, वो लिटरली काफ़ी ज़्यादा आसान है, ठीक है। अगर 12 साल का बच्चा भी देख रहा है ना तो उसे भी ये चीज़ समझ आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ये ना यहाँ पे जो टेक्स्ट है इसमें से आपको ये कॉमा या कॉमा नहीं, इसको क्या बोलते हैं, फुल स्टॉप। हाँ, फुल स्टॉप को जस्ट आप यहाँ पे टाइप कर लेना। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे स्पेस देना है, ठीक है। इसे थोड़ा सा आप बड़ा कर सकते हो, लाइक इतना कर लेना। उसके बाद आपको यहाँ पे काफ़ी सारे डिजाइन मिलते हैं, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हो, ठीक है। तो इनमें से आप ये जो स्टार्टिंग वाला है एंड ये सेकेंड वाला है, दोनों में से किसी को भी रख सकते हो, तो इसे रख लेना। एंड ये जो बैकग्राउंड में मतलब कि व्हाइट कलर आया है ना, वो इसकी मदद से आता है, ठीक है। आप यहाँ देख पा रहे हो, इसके ऊपर क्लिक करने से नॉर्मल हो जाता है, जैसे कि नॉर्मल। फिर एक बार क्लिक करने से ब्लैक होता है और एक बार और क्लिक करने से व्हाइट हो जाता है। तो आप यहाँ पे क्लिक क्लिक कर करके इसे व्हाइट कर देना, ठीक है। ये हो गया। अब उसके बाद आप इसे कर लो यहाँ पे डन। डन करने के बाद आपको इसे इस तरीके से रोटेट कर लेना है एंड यहाँ पे इसका साइज को थोड़ा इंक्रीज करके नीचे में या मतलब फेस के थोड़ा नीचे रखना, फेस ना ढक जाए, ठीक है। तो यहाँ पे आप इसे रख लेना कुछ इस तरीके से। और ये थोड़ा ज़्यादा चौड़ा हो गया तो मैं इसे थोड़ा कम कर लेता हूँ। Then done करते हैं एंड अब सही लग रहा है, ठीक है। तो ये आपको कर लेना है। सो, इतना कर लेने से आपका जो फर्स्ट स्टेप है वो कंप्लीट हो चुका है। अब सेकेंड स्टेप में आपको यहाँ पे जो आपने इमेज को यूज किया है वही सेम इमेज को आपको यहाँ पे ऐड करना है, ठीक है। तो इस इमेज को ऐड करने के लिए ये जो स्टिकर का आपको ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पे आप क्लिक कर लेना। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे स्क्रॉल करना होगा, ये जो प्लस का बटन रहता है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। Then again आपका जो गैलरी होगा वो ओपन हो जाएगा। फिर उसी फोटो को आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेना। फोटो सेलेक्ट कर लोगे, फिर इसका जो साइज है उसे आपको छोटा करना है एंड यहाँ पे आपको फिक्स कर देना है, ठीक है। तो इसे हम यहाँ पे फिक्स कर लेते हैं। ऊपर में बेसिकली आपको फिक्स करना होगा।
एंड अगर आपको ये लग रहा है ना कि बहुत ज़्यादा मतलब कि ये थोड़ा सा इसका ये बोल सकते हो हाइट ज़्यादा है, तो आप क्या करो गैलरी में जाओ एंड ये जो सेम फोटो है उसी फोटो के ऊपर क्लिक करके एडिट के ऊपर जाओ एंड इसे थोड़ा क्रॉप कर दो, ठीक है। क्रॉप के ऊपर जाना एंड यहाँ से इस तरीके से इसे बस फेस के पास रख के क्रॉप कर देना, ठीक है। फिर आप यहाँ पे इसे डन कर सकते हो, तो इसका जो हाइट है ना वो थोड़ा कम हो जाएगा। एंड इसे ना रख के इसे डिलीट कर लेते हैं एंड जो हमने क्रॉप किया है उसे रख सकते हैं, ठीक है। तो उसे रखने के लिए फिर से यहीं पे आपको आना होगा एंड इसे सेलेक्ट कर लेना है। अब ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है, ठीक है। अब इसको आप यहाँ पे ऊपर में रख सकते हो, ओके। अरे फोटो पीछे चला गया, चलो फोटो के ऊपर क्लिक कर लेंगे, ये आ जाएगा सामने में, कोई बात नहीं है। और ये वाला शेप, हाँ ये वाला शेप सही है, तो इसे को रखना है। ओके, तो इस तरीके से करके आपको जस्ट इसे यहाँ पे फिक्स कर देना है। अगर आपको इनका साइज वगैरह छोटा लग रहा है तो आप इनका इंक्रीज कर सकते हो साइज, जैसे कि इसे थोड़ा इंक्रीज कर दिया, फिर फोटो नीचे चला गया ना, तो फोटो भी इधर रख लेते हैं एंड इसका साइज यहाँ से इंक्रीज वगैरह कर सकते हो, फोटो भी फिर यहाँ ला सकते हो। इसके ऊपर क्लिक करोगे तो इसका शेप जो होता है वो बदलता है और ये वाला शेप सबसे अच्छा रहता है, तो इसी को रखना। साइज वगैरह आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेना। अब उसके बाद बारी आते हैं लिरिक्स लिखने का। तो लिरिक्स यहाँ पे लिखने के लिए ना सबसे पहले आपको ये जो म्यूजिक का ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पे जाना है। यहाँ जाने के बाद आपको बहुत सारे म्यूजिक यहाँ पे मिल जाएंगे, जैसे कि आप देख सकते हो। अब जिस म्यूजिक का आप लिरिक्स मतलब कि लिखना चाहते हो उस म्यूजिक को आप यहाँ से फाइंड आउट कर लेना। अगर यहाँ पे आपको मिल जाता है देन बहुत अच्छा, नहीं मिल रहा है तो आप सर्च के ऊपर चले जाओ एंड यहाँ पे आप उस म्यूजिक को सर्च कर लो, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पे सर्च के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ एंड मैं यहाँ पे एक सॉन्ग का नाम लिखता हूँ, मैं वो चांद जिसका कुछ इस तरीके का एक सॉन्ग है वो जस्ट मैंने यहाँ पे लिख दिया। स्टार्टिंग में सॉन्ग आ चुका है, अब इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है, तो ये सॉन्ग आ गया। अब आप यहाँ पे देख सकते हो सॉन्ग में आपको लिरिक्स भी दिख रहा है, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हो, ठीक है। ये सब भी रहता है, साथ ही में यहाँ पे लिरिक्स भी रहते हैं। मोस्ट ऑफ द सॉन्ग मतलब कि बहुत ज़्यादा सॉन्ग में ये लिरिक्स रहता ही रहता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्या है ना कि अब लिरिक्स खुद से लिखना नहीं पड़ेगा, देख लिया ना कितना आसान है। हाँ, तो यही ट्रिक की हम बात कर रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पे ये आ चुका है। अब चाहो तो इसका कलर वगैरह आप चेंज कर सकते हो, अगर आपको ये सॉन्ग सही नहीं लग रहा है तो आप यहाँ पे बैक कर सकते हो। और भी काफ़ी सारे सॉन्ग हैं उनके ऊपर क्लिक करके देख सकते हो, उनका भी लिरिक्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। जो भी सॉन्ग का चाहिए जस्ट सॉन्ग सर्च करो, आ जाएगा। फिर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको लिरिक्स मिल जाएगा एंड अब इस लिरिक्स में आपको जो डिज़ाइन सही लगता है उसे आप रख सकते हो, लाइक ये वाला भी काफ़ी सही है। फिर इधर नीचे जाएंगे, ये सभी काफ़ी सारे यहाँ पे जो सही लगे सेलेक्ट कर लेना है। कलर चेंज करना चाहते हो तो कलर के ऊपर क्लिक करना, चेंज हो जाएगा, ठीक है। और ब्लैक ही आपको रखना है। देन उसके बाद आपको यहाँ पे डन कर देना है। फिर ये जो हमारा लिरिक्स है इसे आपको पकड़ के जस्ट यहाँ पे रख देना है, ठीक है। ये जो व्हाइट वाला जगह है ना, हाँ, यहाँ पे आपको फिक्स कर देना है इसे। तो इस तरीके से यहाँ पे हमारा जो लिरिक्स है वो लिख गया, ठीक है। अब उसके बाद इसे और अच्छा या फिर ये बोल सकते हो रियलिस्टिक देने के लिए या फिर इसका लुक और अच्छा बनाने के लिए आप यहाँ पे एक वो जो होता है ना म्यूजिक वाला, हाँ वो म्यूजिक वाला आपको बाहर से यहाँ पे ऐड कर सकते हो। उसे ऐड करने के लिए ये वाला ऑप्शन के ऊपर फिर से क्लिक करना है, मतलब स्टिकर के ऊपर। एंड इस बार आपको सर्च के ऊपर जाके जस्ट स्पॉटिफाई आप यहाँ पे लिख देना, ठीक है।
लिख के सर्च कर दोगे, आप देख सकते हो ये वाला यहाँ पे आ चुका है। अब इसे आप यहाँ से सेलेक्ट कर लो। सेलेक्ट करने के बाद इसे आप यहाँ पे अपने फोटो के ऊपर थोड़ा साइज को सिर्फ छोटा करके लगा देना। एंड आप यहाँ देख सकते हो हमारा जो वीडियो वो बन के रेडी हो चुका है। आप देख पा रहे हो कितना आसानी तरीके से हमने यहाँ पे लिरिक्स बना लिया। मैं अगेन बोल रहा हूँ, अगर लिरिक्स वगैरह आपको छोटा लग रहा है इनका साइज आप बढ़ा सकते हो, ठीक है। जैसे कि फिलहाल इन सभी को अगर हम इधर रख ले, देन इसका साइज थोड़ा इंक्रीज कर लेते हैं एंड इनका भी साइज़ थोड़ा इंक्रीज करके यहाँ फिक्स कर लेंगे, ठीक है। तो साइज़ वगैरह का फुल्ली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि कितना आप रखना चाहोगे। मैंने यहाँ पे आपको तरीका दिखा दिया है कि हाँ इस तरीके से करके इसे बनाया जाता है। ओके, देख सकते हो बन गया। अब इसे अपने डिवाइस में सेव करने के लिए या फिर इंस्टाग्राम में पोस्ट करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना, क्लिक करने के बाद शेयर के ऊपर क्लिक कर देना है एंड डन कर देना है। तो ये आपका जो instagram story हो वहाँ पे लग जाएगा। फिर instagram story को कैसे म्यूजिक के साथ सेव किया जाता है वो तो आपको पता ही है, ठीक है। तो आप अपने गैलरी में सेव कर सकते हो, अदरवाइज आपका यहाँ पे इंस्टाग्राम में आ ही गया। आप यहाँ पे जब पोस्ट हो जाता है देन आप उसे शेयर कर सकते हो। जैसे कि मैंने एक स्टोरी पोस्ट करके रखा था, तो यहाँ पे आपको जस्ट मोर के ऊपर क्लिक करके शेयर का ऑप्शन मिलता है, यहाँ से आपको शेयर कर देना, रील डायरेक्ट बन जाएगा, ठीक है। तो मतलब कि बेसिकली मैंने यहाँ पे आपको एडिटिंग दिखा दिया है एंड उसे कैसे सेव करना वो आपको पता ही है, ठीक है। तो आराम से इस तरीके से आपको कर लेना। ओके, सो आई होप आपको सारा चीज़ समझ आ चुका है। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।